Delhi High Court में मैरिटल रेप से जुड़ी याचिका पर सुनवाई चल रही है। केंद्र सरकार ने कहा है कि उसे इस विषय पर जवाब देने के लिए और अधिक समय चाहिए। मैरिटल रेप एक ऐसा विषय है जो सीधे तौर पर शादी की व्यवस्था और परिवारों के रिश्तों को प्रभावित कर सकता है। एक तरफ पीड़ित महिलाएं हैं जो इंसाफ मांग रही हैं और दूसरी तरफ भारत की कानून व्यवस्था है जिसे इस नाजुक विषय के हर पहलू को गंभीरता से समझने के बाद फैसला देना है। आज हम मैरिटल रेप की एक विक्टिम की कहानी सामने ला रहे हैं। ये कहानी कुछ लोगों को परेशान और विचलित कर सकती है। पीड़िता लखनऊ में रहने वाली एक युवती है। जाने उनकी कहानी उन्हीं की जबानी। मैं एक खुशहाल परिवार की इकलौती बेटी हूँ। मैंने अच्छी एजुकेशन हासिल की है और सामाजिक कार्यों से जुड़ी रही हूँ। मेरे पिता एक सरकारी अधिकारी थे। मेरी शादी दिसंबर 2018 में हुई। ये एक अरेंज मैरिज थी। हम दोनों के परिवार कई बार एक दूसरे से मिले और पूरी सहमति के बाद रिश्ता तय हुआ। मेरी शादी एम्स से पढ़े एक डॉक्टर से हो रही थी। मेरे पिता ने अपनी जिंदगी की पूरी कमाई इसमें लगा दी। एक लड़की सारी जिंदगी शादी के सपने देखती है, एक अच्छे जीवन की कल्पना करती है। मैं भी इसे लेकर उत्साहित थी, लेकिन मेरी शादी मेरे जीवन का सबसे खराब अनुभव साबित हुई। मैं सिर्फ नौ दिन ससुराल में रही। मुझे शारीरिक और मानसिक तौर पर इतना प्रताड़ित किया गया कि मैं पूरी तरह हताश हो गई थी। मैं घायल थी और मुझे अस्पताल में भर्ती होना पड़ा था। मुझे लगता है कि अगर मैं उन नौ दिनों से ज़्यादा ससुराल में रुकती तो मैं जिंदा नहीं लौट पाती। मेरे साथ जो घटना हुई थी वो मेरी शादी के तीसरे दिन हुई थी, जहाँ मेरे हस्बैंड ने पहले मुझे ज़बरदस्ती शराब पिलाई और फिर जब मैं नशे की हालत में थी तो मेरे शरीर पर अलग अलग तरह के वाइब्रेटर और डिल्डो इस्तेमाल किए। सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने मेरे शरीर में डिओड्रेंट की बॉटल इंसर्ट की। उसका स्प्रे मुझे अगले दिन मिला था जब मेरा खून बहुत ज़्यादा बह रहा था। वो एक ऐसी घटना थी जिसके बारे में कोई भी लड़की सोच भी नहीं सकती है कि उसे शादी के बाद इस तरह के हालात का सामना करना पड़ सकता है। उसका अपना पति उसके साथ इतना बर्बर हो सकता है। हम अधिकतम यही सोच पाते हैं कि अधिक से अधिक होगा तो वो आपके साथ ज़बरदस्ती सेक्स करना चाहेगा, और अगर वो आपका पति है तो आप उसे स्वीकार भी कर लेंगी क्योंकि वो उसका हक है। ये घटना मेरे साथ सिर्फ एक बार नहीं हुई, उन नौ दिनों में कई बार हुई। पहली बार जब उन्होंने मेरे साथ इंटरकोर्स की कोशिश की थी तो वो कर नहीं पाए थे। मुझे लगा कि शायद उनका ईगो हर्ट हुआ होगा और इसलिए उन्होंने ऐसा किया होगा। लेकिन जब मैंने देखा कि उनके पास अलग अलग तरह के वाइब्रेटर और डिल्डो थे, तब मुझे लगा कि अचानक नहीं हुआ है। ये चीज़ें आसानी से नहीं मिलती हैं, इन्हें कोई अपने घर में भी नहीं रखता है।
उसने इन्हें इस्तेमाल करने का प्लान बनाया होगा। ये जानकर मेरे पैरों से जमीन खिसक गई। हमारे समाज में मैरिटल रेप को रेप नहीं माना जाता है। मैरिटल रेप एक ऐसा विषय है जिसे हमारा समाज स्वीकार कर ही नहीं सकता है। आप किसी से भी कहो कि आप मैरिटल रेप के विक्टिम हो तो पहला रिस्पॉन्स यही आता है कि अगर आपकी शादी हुई है और अगर आपके पति ने आपके साथ ज़बरदस्ती सेक्सुअल इंटरकोर्स कर भी लिया तो ये उसका अधिकार है। इसमें रेप जैसा कुछ भी नहीं है। जब मेरे साथ ये पहली बार हुआ और मैंने अपनी माँ को बताया तो उनकी प्रतिक्रिया भी वही थी कि वो तुम्हारा पति है, तुम्हारी शादी हुई है, वो जो कुछ भी कर रहा है वो उसका लीगल राइट है, इसमें रेप जैसा कुछ भी नहीं है। शायद मेरी गलती ये थी कि मैंने अपनी माँ को खुलकर बताया ही नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ। मैंने सिर्फ इतना कहा था कि मेरा रेप हुआ है। वो शायद समझ नहीं पाई, क्योंकि अगर एक जनरेशन पहले की बात करें तो उन्होंने डिल्डो या वाइब्रेटर कभी देखे भी नहीं होंगे। पहली घटना में उन्होंने मुझे शराब पीने के लिए फोर्स किया था, लेकिन इसके बाद जो घटनाएं हुई थी शायद मैं उनके दौरान बहुत होश में नहीं थी। जब मैं घर लौटी और याद करने की कोशिश की तो मुझे कुछ भी साफ याद नहीं आ रहा था। मुझे ये तो याद आ रहा था कि मेरे साथ कुछ बुरा हुआ है और मैं बहुत दर्द में थी, लेकिन तस्वीरें स्पष्ट नहीं थी। जो चीज़ें वहां मिली, जिन पर मेरे ब्लड के स्पॉट थे, मेरे जिस्म के घाव और मेरे फटे हुए कपड़ों से मुझे पता चला कि मेरे साथ क्या हुआ है। मैं उनकी पत्नी थी। मैंने उन्हें पूरी तरह से इनकार नहीं किया था। बावजूद इसके मैंने हर रात जो कपड़े पहने वो मुझे अगले दिन फटे हुए मिले। ये घटनाएं नौ दिनों तक मेरे साथ लगातार होती रहीं। मेरे घर वालों ने मुझे बहुत समझाया कि मैं कॉम्प्रोमाइज़ करूं क्योंकि ये मेरे पति का लीगल राइट है, उसने मुझसे शादी की है। लेकिन नौ दिनों के भीतर मैं उस स्टेज पर पहुंच गई थी कि अगर मैं और वहां रहती तो जिंदा नहीं बच पाती। मेरा खून लगातार बह रहा था। मैं इतनी कमज़ोर हो गई थी कि मैं बेहोश हो गई। जब होश आया तो पता चला कि मैं दो दिनों से अस्पताल में हूँ। मुझे टाके लगे थे। खून इतना बह गया था कि मुझे खून चढ़ाया जा रहा था। डॉक्टरों ने मुझे बताया कि अगर मैं अस्पताल नहीं पहुंचती तो शायद मैं जिंदा नहीं रहती। जब आप ऐसी स्थिति में होते हो तो आपको लगता है कि अगर कोई और नहीं तो अपना परिवार आपके साथ होगा। बेटियां पिता के बहुत करीब होती हैं। मुझे लगा था कि मेरे पापा मेरा साथ देंगे, लेकिन मुझे मेरे परिवार से जो पहली प्रतिक्रिया मिली तो मुझे लगा कि अच्छा होता अगर मैं अस्पताल से अपने घर ही ना आई होती। अच्छा होता कि मैं वहीं मर जाती। कम से कम मुझे ये तो नहीं देखना होता कि मुझे अपनी जान से ज़्यादा प्यार करने वाले मेरे पापा भी मेरे साथ नहीं हैं।
मेरे अपने घर वाले भी उस आदमी के साथ खड़े थे जिसने मेरी ये हालत की थी। मेरे पति एक डॉक्टर हैं और लखनऊ के एक बड़े अस्पताल में काम करते हैं। मेरे साथ जब ये सब हो रहा था तो मैं पूरी तरह होश में नहीं थी। वे कोई ड्रग मुझे दे रहे थे। उन पलों में शायद मुझे पता नहीं चल पा रहा था कि मेरे शरीर के साथ क्या किया जा रहा है। मैं तो ये सोच रही थी कि यदि एम्स से पढ़ा हुआ इतनी अच्छी एजुकेशन हासिल करने वाला एक डॉक्टर ऐसा कर सकता है तो निश्चित तौर पर वो किसी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर से पीड़ित है। मुझे अपने साथ हुए व्यवहार के, की इसके अलावा कोई और वजह समझ नहीं आती है। मेरे पति सेक्सुअल बिहेवियर के अलावा भी बहुत एग्रेसिव नेचर के हैं। वो ज़बरदस्ती करते हैं। हालांकि ये बात समझने के लिए मुझे बहुत लंबे समय अपने ससुराल में नहीं रहना पड़ा, लेकिन मेरे मायके पहुंचकर जो व्यवहार उन्होंने किया उससे यही जाहिर होता है। उन्होंने मेरे परिजनों के सामने मुझ पर हाथ उठाया, बालों से खींचकर मुझे पीटा, मेरे पिता के साथ बदतमीजी की, मेरी माँ पर हाथ उठाने की कोशिश की। इस व्यवहार से उनके नेचर और अपब्रिंगिंग को समझा जा सकता है। इस पूरे घटनाक्रम के बाद मुझे एक सप्ताह तक अस्पताल जाना पड़ा था। मेरा शरीर ठीक नहीं हो पा रहा था। मानसिक तौर पर भी मैं बहुत टूट चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। कुछ संभलने के बाद मैंने पहला कदम ये उठाया कि महिला आयोग में अपनी शिकायत दर्ज कराई। इसके बाद महिला आयोग के जरिए मेरे मामले की एफआईआर दर्ज हुई थी। मुकदमा फिलहाल अदालत में है, लेकिन कोविड की वजह से अदालतें बंद रही हैं और इस कारण मेरा मुकदमा कहीं पहुंच नहीं पाया है। भारत के कानून में अभी भी मैरिटल रेप अपराध नहीं है। सिर्फ पंद्रह साल से कम उम्र की पत्नी के साथ जबरदस्ती सेक्सी रेप माना जाता है, लेकिन जो मेरे साथ हुआ वो तो रेप से कहीं बढ़कर है। मेरे मन में सवाल कौनता है कि क्या भारत का मौजूदा कानून इस स्थिति में मेरा इंसाफ कर पाएगा? मैं जानती हूँ कि कानूनी लड़ाई अभी काफी लंबी चलेगी। लड़ाई तब और लंबी हो जाती है जब आप देखते हैं कि आपको किन किन जरियों से कमजोर किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर जब मेरे साथ ये घटना हुई थी तब डॉक्टरों ने फॉरेंसिक टेस्ट के लिए मेरे शरीर से कई सैंपल लिए थे, जिसमें वो वाइब्रेटर और डिओड्रेंट बॉटल का स्प्रेयर भी था। वो सैंपल डॉक्टरों की टीम ने पुलिस को दिए थे, उसकी रिसीविंग भी ली थी। लेकिन जब पुलिस की जांच के बाद मेरे मामले की चार्जशीट अदालत तक पहुंची, तब तक बहुत कुछ बदल चुका था। डॉक्टरों ने सैंपलों के ग्यारह लिफाफे पुलिस को दिए थे, लेकिन चार्जशीट में फॉरेंसिक टीम ने सिर्फ नौ का जिक्र किया है। इससे साफ है कि पुलिस ने धांधली की है। इसी के आधार पर मेरे मुकदमे की मुख्य धाराओं को हटा दिया गया है और चार्जशीट में केस को कमजोर कर दिया गया है। भले ही हालात और व्यवस्था मेरे खिलाफ हो, लेकिन मैं लड़ूंगी।
मेरे पास इस लड़ाई के लिए काफी समय और पेशेंस है। मेरा मकसद यहाँ सिर्फ अपनी लड़ाई के बारे में सोचना और एक बुरे आदमी से पीछा छुड़ाना नहीं है। मेरा मकसद ये है कि किसी और लड़की के साथ ऐसा ना हो। ये लड़ाई अब मेरी अपनी जिंदगी से ज्यादा उन लड़कियों के बारे में है जो इस तरह की हिंसा का शिकार होती हैं या भविष्य में हो सकती हैं। इसी के साथ हम आज की खबर को समाप्त करते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।